वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इंडियन इंस्टीट्यूट्स के बारे में फैक्ट्स देख लेते हैं, हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। कुछ स्टेट पीसीएस एग्जाम जैसे यूके पीएससी का पेपर हो गया और एक हरियाणा पीसीएस का पेपर हो गया, हरियाणा civil services का, तो उसमें क्या होता है कि सेपरेट पोर्शन ही होता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का। यूपीपीएससी में स्पेसिफिकली कभी कहीं नहीं लिखा रहता है कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से सवाल पूछेंगे, लेकिन पूछते हैं। A C F R F O का जो मेंस हुआ था उसमें पूछा गया था कि जो है टी एफ ए किसके द्वारा प्रस्तावित किया जाता है, तो इसका आंसर डब्ल्यू टी ओ है। ऐसे पूछ सकते हैं कि इनमें से किस ट्रेड ब्लॉक का पार्ट भारत है, तो भारत जैसे ट्रेड ब्लॉक का पार्ट है साफ्टा का, ऑप्शन नंबर ए। सीजीपीसीएस ने बहुत डिटेल्ड क्वेश्चन पूछा था जी ट्वेंटी के बारे में। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस साल भारत के पास है, भारत में कई सारी मीटिंग्स हो रही हैं, तो इसमें थोड़ा सा उसके बैकड्रॉप के बारे में पूछा कि इनमें से कौन सा सही नहीं है जी ट्वेंटी के बारे में। तो जी ट्वेंटी जो है ऑफिशियल ग्रुपिंग है उन्नीस कंट्रीज़ की और यूरोपियन यूनियन इसमें शामिल है, ये तो सही है। फिर इसमें लिखा है कि headquarter इसका लंदन में है, ये रॉन्ग है, headquarter कहीं नहीं होता है। जी ट्वेंटी का कोई फिक्स को headquarter होता ही नहीं है, जो अध्यक्ष राष्ट्र होता है उसी में उसका headquarter शिफ्ट होता रहता है हर साल, तो कोई फिक्स headquarter नहीं है। फिर जो है प्रेसिडेंट बनाने के क्रम में ग्रुपिंग होती है, तो इंडिया ग्रुप टू का पार्ट है जिसके मेंबर रशिया, साउथ अफ्रीका और टर्की हैं, तो ये भी सही है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, इसमें रॉन्ग वाला बताना है, तो रॉन्ग वाला हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू डी। भारत इस साल अट्ठारहवीं जी ट्वेंटी समिट की मेज़बानी कर रहा है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसमें क्वाड के बारे में पूछा था, first Quad summit of leaders was held in 2017 यहाँ पे लिया लिखा हुआ, जो कि रॉन्ग है। 2017 में तो क्वाड बना था। फर्स्ट समिट इनकी हुई थी इन पर्सन समिट, वर्चुअल तौर पर हुई थी, सितंबर 2021 में हुई थी, ठीक है, तो ये यहाँ पे रॉन्ग है। 2017 में फॉर्म हुआ था क्वाड। फिर सेकंड है कि Quad summit was held in twenty fourth April in Tokyo, ठीक है, 2022 की समिट टोक्यो में हुई थी, लेकिन twenty eight, twenty fourth मई को हुई थी, अप्रैल यहाँ पे दिया हुआ जो कि रॉन्ग है, ट्वेंटी फोर्थ मई को हुई थी, तो ये रॉन्ग हो गया। इसके बाद है कि initiative on Indo Pacific partnership for maritime domain awareness I P M D A announce किया गया था क्वाड समिट 2022 में, तो ये सही है। तो हमारा क्या आंसर हो जाएगा इसमें, इसमें पूछा है ट्रू वाला, तो ओनली सी वाला सही हो जाएगा, केवल तीन। तो इस तरीके से क्वेश्चंस बहुत डिटेल भी पूछे जा सकते हैं और बहुत शॉर्ट भी पूछे जा सकते हैं। तो सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो इस साल के लिए ज़रूरी है उनको मैं बताऊंगा, और सारे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जो स्टैटिक फैक्ट आपको जानना ज़रूरी है उसको भी हम लोग कवर कर लेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं वर्ल्ड बैंक के बारे में। इसका headquarter वाशिंगटन डीसी यूएस में, स्थापना उन्नीस सौ चवालीस और एक सौ नवासी जो है इसमें international bank for reconstruction and development यानी आई बी आर डी के पार्क हैं, पार्ट हैं। एक सौ नवासी कंट्रीज आई बी आर डी में शामिल है और एक सौ चौहत्तर कंट्रीज इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन के पार्ट हैं। ये दोनों विंग है वर्ल्ड बैंक के।
वर्तमान अध्यक्ष यहाँ पर डेविड मालपास ही मैंने यहाँ पर लिखा रहने दिया है, हालांकि ये जून तक अपनी पोस्ट छोड़ देंगे। जो नए प्रेसिडेंट आ रहे हैं वर्ल्ड बैंक के, वो एक भारतीय ओरिजिन के हैं, ठीक है, अजय पाल सिंह बंगा। ये हमने आपको अपॉइंटमेंट सेक्शन में करा भी दिया था। इंडियन ओरिजिन के सी प्रेसिडेंट आने वाले हैं वर्ल्ड बैंक में, श्री अजय पाल सिंह बंगा ये हैं, नाम ध्यान रखिएगा। अभी मैंने इसी वजह से लिखा रहने दिया जिससे कंफ्यूजन ना हो, और ऑलरेडी हम अपॉइंटमेंट सेक्शन में करा चुके हैं। Ajay Pal Singh Banga next president होंगे वर्ल्ड बैंक के, जून से करीब आप इनका अपॉइंटमेंट देखेंगे, जून 2023 से। वर्ल्ड बैंक में प्रबंध निदेशक और मुख्य वित्तीय अधिकारी हैं अंशुला कांत, ये भी ध्यान रख सकते हैं। भारत संयुक्त राष्ट्र का एक संस्थापक सदस्य राष्ट्र था। 26 जून 1945 को 50 अन्य देशों के साथ संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर हस्ताक्षर भारत ने भी किया था। 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से वैश्विक व्यापार संगठन का संस्थापक सदस्य भारत है और 8 जुलाई 1948 से जी ए टी टी जो जनरल एग्रीमेंट जो ट्रेड पर था उसका भी सदस्य है। जी ए टी टी को ही रिप्लेस किया था वर्ल्ड बैंक डब्ल्यू टी ओ ने, आपको ये सब पता होगा बेसिक बातें। इसके बाद आ जाते हैं आईएलओ पर, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन पर। स्थापना 1919 में, मुख्यालय जिनेवा में, सदस्य राष्ट्र एक सौ सत्तासी हैं। वर्तमान निदेशक गिलबर्ट एफ होंगबो, ये टोगो कंट्री से हैं, ठीक है, ये टोगो से हैं, ध्यान रखिएगा, कई बार कंट्री पूछ लेते हैं। Is a specialised agency for the United Nations, United Nations के अंतर्गत एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, लेबर के लिए काम करती है, लेबर रिपोर्ट्स भी इनकी कई सारी आती हैं। अब वर्ल्ड बैंक ग्रुप के बारे में दिया हुआ है कि एक विस्तारित ग्रुप है, इसमें पांच अंतर्राष्ट्रीय संगठन शामिल हैं, ठीक है। I B R D, I D A के लिए जो मूल संगठन है उनका पुनर्निर्माण विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ यानी कि I D A, international development association, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है आई एफ सी जिसको कहते हैं, बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी है एम आई जी ए जिसको बोलते हैं, और निवेश विवाद के निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र आई सी एस I D है। तो कौन कौन से ये हैं ये एक बार देख लीजिएगा, ऐसे पूछ सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पार्ट नहीं है आपका वर्ल्ड बैंक का। और इनके फुल फॉर्म के अलावा आप ये शॉर्ट फॉर्म भी देख लीजिएगा, कई बार जो है बहुत हिंट नहीं दी जाती है हमको एग्जाम में, हो सकता है यही शॉर्ट फॉर्म दे दें और आपसे पूछ लें कि इनमें से कौन सा वर्ल्ड बैंक का पार्ट नहीं है। विश्व बैंक की स्थापना 1944 के ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के साथ मिलकर की गई थी, ये ध्यान रखिएगा। जैसे यूकेपीएससी में एक सवाल पूछा गया था कि कौन निम्नलिखित में से ब्रेटन वुड्स जो है का पार्ट नहीं है, तो इस तरीके से भी सवाल बन सकते हैं। एक्चुअली ये सवाल था पेपर जो है झारखंड पीएससी का था, यूकेपीएससी का नहीं, माफ़ कीजिएगा। इसमें कौन सी एक संस्था ब्रेटन वुड्स संस्थानों से संबंधित नहीं है आपसे पूछा है। तो इसमें विश्व बैंक संबंधित है, आईएमएफ तो है ही, और वैश्विक वैश्विक व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ भी है। कौन सा नहीं शामिल है? संयुक्त राष्ट्र, यूएन जो है ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन का पार्ट नहीं है।
इसके बाद हम देख लेंगे सार्क को। तो सार्क यहाँ पर क्या है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, या फिर हम कह सकते हैं South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC इसको बोल रहे हैं। तो 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को इसकी स्थापना होती है ढाका, बांग्लादेश में। मुख्यालय इसका काठमांडू, नेपाल में है। सदस्य राष्ट्र इसके आठ हैं और ध्यान रखिएगा इसमें कई बार पूछा जा चुका है, वैसे तो बहुत कम उम्मीद है कि दोबारा रिपीट होगा। इसमें म्यांमार जरूर आपको दे देते हैं, म्यांमार पार्ट नहीं है सार्क का, ये ध्यान रखना है। महासचिव इसकी his excellency mister Esala Ruwan Weerawanuk, ये जो हैं श्रीलंका के वही हैं। साफ्टा समझौते पर 6 जनवरी 2004 को इस्लामाबाद, पाकिस्तान में बारहवें सार्क शिखर समिट के दौरान हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है। और भारत में तीन बार सार्क सम्मेलन हुआ है। बीसवां बार सार्क सम्मेलन 2022 में पाकिस्तान में होना था, लेकिन ये नहीं हो पाया था क्योंकि इंडिया बहुत रिलेक्टेंट है सार्क को आगे बढ़ाने में। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। इस साफ्टा के बारे में इंग्लिश मीडियम में भी दिया हुआ है, आप इसको नोट कर सकते हैं। ये सार्क समिट प्रस्तावित थी लेकिन हो नहीं पाई थी पाकिस्तान में, ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद आ जाते हैं यूएन पर, संयुक्त राष्ट्र पर। तो स्थापना वर्ष 24 अक्टूबर 1945, सैन फ्रांसिस्को यूएस में, मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, यूएस में। सदस्य राष्ट्र एक सौ तिरानवे हैं। एंटोनियो गुटेरेस पुर्तगाल से महासचिव अभी भी बने हुए हैं। संयुक्त राष्ट्र के छह मुख्य अंग हैं, उसमें से एक है महासभा, जनरल असेंबली, सिक्योरिटी काउंसिल, आर्थिक और सामाजिक परिषद, ट्रस्टीशिप परिषद और सचिवालय। न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय स्थित है। छठा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, मतलब छठा जो और विंग है या फिर पार्ट है यूएन का, वो इंटरनेशनल कोर्ट है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये नीदरलैंड में हेग में है, ठीक है। ये बहुत बेसिक सी जानकारी है जो यूएन के बारे में आपको होनी चाहिए। India Brazil South Africa dialogue IBSA, तो जून 2003 में इसकी स्थापना होती है। तीन कंट्रीज है, नाम से पता चल रहा है, इंडिया, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, और ये इनके बीच है, इतना ध्यान रखिएगा इसमें। एक ट्राइलेटरल डेवलपमेंट इनिशिएटिव है IBSA, India Brazil South Africa का। इसके बाद आ जाते हैं आर्कटिक काउंसिल पर। आर्कटिक काउंसिल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में ओटावा डिक्लेरेशन के थ्रू। सचिवालय इसका नॉर्वे में, और सदस्य राष्ट्र इसमें आठ हैं, Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden, संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, ठीक है, मतलब यूएस है, ठीक है, ये सब हैं। इसमें इंडिया पार्ट नहीं, आर्कटिक काउंसिल का ध्यान रखिएगा। इसके बाद आ जाते हैं डब्ल्यू एच ओ पर, ठीक है, वैश्विक स्वास्थ्य संगठन, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को स्थापना, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय, सदस्य राष्ट्र इसके एक सौ चौरानवे। टेड्रोस अदनोम गेब्रेसियस अभी भी इसके डायरेक्टर जनरल हैं और ये आगे भी बने रहेंगे कुछ सालों तक, क्योंकि इन्होंने सेकेंड टर्म अपना कैरी कैरी फॉरवर्ड किया है। नाटो की बात कर लेते हैं। नाटो में चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को स्थापना, ब्रसेल्स जो कि बेल्जियम की कैपिटल है वहाँ पर इसका मुख्यालय है और महासचिव हैं इसके जेंस स्टोल्टनबर्ग, नॉर्वे के उप सचिव इसकी मिर्शिया गियोना है। और 131 कंट्री हो चुके हैं। लेटेस्ट डेवलपमेंट है चार अप्रैल 2023 को ऑफिशियली नाटो का सबसे नवीन सदस्य कौन सा बना है? फिनलैंड, ठीक है, फिनलैंड बनाया ऑफिशियली, अब इकतीसवां कंट्री बन गया है नाटो का, ये ध्यान रखिएगा।
अब बात कर लेते हैं वैश्विक व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की। एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को स्थापना, general agreement on trade and tariff जो था उसको रिप्लेस किया था इन्होंने, तो जी ए टी टी को रिप्लेस इसने किया था, ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। इसमें जो है ईरान, अल्जीरिया शामिल नहीं है। नाइजीरिया की जो नगोजी ओकोंजो इवेला डब्ल्यूटीओ की सातवीं महानिदेशक हैं और जब ये बनी थी तो लगभग हर एग्जाम में इनके बारे में पूछा गया था। GCC Gulf Cooperation Council Riyadh Saudi Arab में इसका headquarter है। His excellency Jasem Mohamed Al Budaiwi ये जो है महासचिव हैं इसके। छः इसमें नेशन है और ज़्यादातर जो है वो वाले नेशन है जहाँ पर पेट्रोलियम बहुत ज़्यादा नेचुरल तौर पर पाया जाता है। फारस की खाड़ी से घिरे हुए देश इसके सदस्य हैं। बहरीन है, ईरान है, इराक, कुवैत, कतर, सऊदी अरब और यूएई, ये सब हैं। अब इसमें कोई ना कोई राष्ट्र ऐसा डाल देते हैं जो इसमें नहीं शामिल होता है कि बताइए कौन सा गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल का पार्ट नहीं है। तो इस तरीके से आपको इसमें तैयार करना पड़ेगा। अब हम आ जाते हैं वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन वीपो पर। वीपो बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, इसका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स हम लोग पढ़ते हैं, वही ज़रूरी होता है। इसका headquarter जो है जिनेवा में है, स्विट्ज़रलैंड में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी। इसके डायरेक्टर जनरल हैं सिंगापुर के Daren Tang, mister Daren Tang. अब बात कर ले रहे हैं यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि यूएनडीपी की। तो इसमें उन्नीस सौ छियासठ में स्थापना, इसकी headquarter न्यूयॉर्क में, एडमिनिस्ट्रेटर इसके एशिम स्टाइनर हैं और 170 कंट्रीज और टेरिटरीज में काम करता है। इसका ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट या ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत ज़रूरी होता है, हमारे एग्जाम में पूछा भी जाता है। बिम्स्टेक की बात कर ले रहे हैं। बिम्स्टेक की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय ढाका में है, बांग्लादेश में। इसके सदस्य जो है सात हैं, बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड। ठीक है। बिम्स्टेक में पाकिस्तान नहीं शामिल है, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। और सार्क में म्यांमार नहीं शामिल है, ये ज़रूर इसमें पूछ लेते हैं कई बार। महासचिव इसके तेंजिन लेकफेल हैं और इसकी पहली, दूसरी, तीसरी बिम्स्टेक सम्मेलन क्रमशः बैंकॉक, दिल्ली, नेपिडा में हुई थी। और आपको ध्यान रखना है इस साल की जो चेयर है बिम्स्टेक की वो किसके पास है, वो थाईलैंड के पास है। थाईलैंड के पास है इस साल की चेयर और उम्मीद कर रहे हैं कि नवंबर दिसंबर में हमको नई बिम्स्टेक समिट होती हुई देखने को मिल सकती है। पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कोलंबो श्रीलंका में हुआ था। लास्ट ईयर की चेयर श्रीलंका के पास थी। जिस साल जिस राष्ट्र के पास अध्यक्षता होती है वहीं पर समिट होता है। इस साल 2023 में बिम्स्टेक की अध्यक्षता है थाईलैंड के पास। इसके बाद है कि आईसीसी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय, international criminal court, Rome Italy में जो है इसका establishment हुआ था 2002 में। headquarter इसका वैसे हेग में है, नीदरलैंड में। मेंबर कंट्री 123 हैं और इसके प्रेसिडेंट हैं पोइटर होमफांग्सकी, पोलैंड के। ठीक है।
रोम स्टैच्यूट से, रोम संविधि से अस्तित्व में आया था, ये ध्यान रखना है। ये इंग्लिश मीडियम में लिखा हुआ है बिम्स्टेक के बारे में। आगे बढ़ते हैं हम लोग एफएओ पर आ जाते हैं। एफएओ की स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को मुख्यालय रोम, इटली में। एक सौ चौरानवे सदस्य राष्ट्र हैं और इसमें महानिदेशक हैं क्यू डोंग क्यू, जो कि चाइना से है, ये ध्यान रखना है। न्यू डेवलपमेंट बैंक में अगर हम देखें तो इसकी अध्यक्ष हैं डिल्मा रोसेफ, ब्राज़ील से। शंघाई चाइना में इसका headquarter है एनडीबी का। 2015 में इसकी स्थापना हुई थी। आठ इसमें सदस्य देश हैं ब्राज़ील, रशिया, भारत, चाइना और साउथ अफ्रीका, बांग्लादेश, यूएई और इजिप्ट। इसमें जो नवीनतम देश शामिल हुआ है वो इजिप्ट शामिल हुआ है। ये पूछ सकते हैं आपसे कि सबसे नया देश इसमें कौन सा शामिल हुआ है। फिर आसियान के बारे में बात कर ले रहे हैं। आसियान यानी कि दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र, साउथ ईस्ट एशियन नेशन। इसकी establishment हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू। सचिवालय इसका जकार्ता इंडोनेशिया में है। संस्थापक सदस्य राष्ट्र इसके इंडोनेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, मलेशिया और थाईलैंड यानी कि एशिया पैसिफिक वाले कंट्री है। वर्तमान सदस्य इसमें 10 हो गए हैं। Brunei, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, Cambodia इसके दस सदस्य राष्ट्र हैं। कैम्बोडिया नवीनतम सदस्य था, उन्नीस सौ निन्यानवे में बना था। भारत इसका सदस्य नहीं है, ये ध्यान रखना है। भारत आसियान का डायलॉग पार्टनर है, ठीक है, डायलॉग पार्टनर। महासचिव डॉक्टर काओ किम हॉर्न है। और आसियान ने 2022 को आसियान युवा वर्ष के रूप में घोषित किया था। आसियान शिखर सम्मेलन 2022 कंबोडिया में हुआ था। और आसियान का चेयर जो है 2023 में किसके पास है ये आपसे पूछ सकते हैं, तो ये इंडोनेशिया के पास है, ध्यान रखना है आपको। आसियान की अध्यक्षता 2023 में इंडोनेशिया के पास है और यहीं पर समिट भी होगी। उसके बाद बात कर ले रहे हैं United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific region की। उन्नीस सौ सैंतालीस में शंघाई चाइना में इसकी स्थापना होती है। इसका headquarter हालांकि बैंकॉक थाईलैंड में है। तिरपन मेंबर कंट्रीज़ हैं, नौ एसोसिएट देश हैं इसमें। एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी अरबिंडा सालसिया और इंडिया जो है इसका मेंबर है। India is a member of United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific. Bharat सदस्य है इसका। आसियान के बारे में इंग्लिश में दिया हुआ है। इसके बाद आ जाते हैं यूनेप पर, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम पर। United Nations Environment Programme UNEP, इसका मुख्यालय नैरोबी में है, केन्या में, जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है। इसके सदस्य देश एक सौ तिरानवे हैं। इंगर एंडरसन इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, ठीक है। और ये अभी आगे बने रहेंगे। 2023 से इनका कार्यकाल बढ़ गया है, अभी 2027 तक बने रहेंगे इंगर एंडरसन। एपेक के बारे में बात करें तो कैनबरा ऑस्ट्रेलिया में इसका headquarter है, या मतलब इसकी स्थापना हुई थी कैनबरा ऑस्ट्रेलिया में, हालांकि इसका headquarter या सेक्रेटरिएट है सिंगापुर में। सदस्य राष्ट्र इसके इक्कीस हैं। एपेक यानी Asia Pacific Economic Cooperation, Asian Pacific countries इसमें शामिल हैं। भारत एपेक का सदस्य राष्ट्र नहीं है। Thai PM Prayut Chan o cha APEC के अध्यक्ष अभी रिसेंटली बने थे।
यूएनएफपीए के बारे में बात कर रहे हैं संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष उन्नीस सौ उनहत्तर में बना था। पहले इसको यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन एक्टिविटीज़ के नाम से जाना जाता था, तभी ए है, हालाँकि अब नाम बदल गया है, अब ये हो गया है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड, ठीक है। इसकी कार्यकारी निदेशक है नतालिया केनेम, मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क सिटी में है, यूएस में। इनके द्वारा एक रिपोर्ट आती है स्टेट ऑफ पॉपुलेशन रिपोर्ट, जिसमें बताया गया है इस साल कि चाइना को ओवरटेक कर लिया इंडिया ने वर्ल्ड पॉपुलेशन में, ठीक है। ये अलग से रिपोर्ट हमने इसमें बनाई थी। इसके बाद आ जाते हैं यूनेस्को, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को जिसको बोलते हैं। इसकी कई सारी हेरिटेज साइट डिक्लेयर होती रहती है। महानिदेशक ऑड्रे अजोले हैं अभी भी। यूनेस्को के एक सौ तिरानवे सदस्य, ग्यारह सहयोगी राष्ट्र हैं। इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है, ठीक है, पेरिस में है, इसका मुख्यालय जिनेवा में नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। यूनिसेफ की बात कर लें तो इसका headquarter न्यूयॉर्क में है। कैथरीन रसल इसकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। एक सौ नब्बे कंट्रीज यूनिसेफ में शामिल हैं। ओपेक के बारे में बात कर लें तो पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन है, वियना ऑस्ट्रिया में इसका headquarter है, ठीक है। संस्थापक सदस्य इसके हैं Iraq, Iran, Kuwait, Saudi Arab और वेनेजुएला। वर्तमान सदस्य इसके तेरह हैं, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab, Venezuela, Libya और यूएई। बाद में और सदस्य इसमें जुड़े थे, सबसे नवीनतम सदस्य इसका कांगो है, 2018 में जुड़ा था। हाइथम अल घाइस इसके महासचिव हैं और 1 जनवरी 2019 को कतर ने ओपेक की सदस्यता छोड़ दी थी। डब्ल्यूटीओ की बात कर लें, पर्यटन संगठन, इनकी रिपोर्ट भी आती है वर्ल्ड टूरिज्म के बारे में। ज़ुराब पोलियोकाक्शवी इसके जो है सेक्रेटरी जनरल है, 160 कंट्रीज इसमें शामिल है। इसका मुख्यालय मैड्रिड स्पेन में है, ठीक है, मैड्रिड स्पेन में। आईएमएफ के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ चवालीस में बना, 1945 में इसकी शुरुआत हुई, 27 दिसंबर से वॉशिंगटन यूएस में headquarter. 190 सदस्य राष्ट्र, एक सौ नब्बेवां देश जो इससे जुड़ा था नवीनतम आईएमएफ से वो था रिपब्लिक ऑफ एंडोरा, ठीक है, 2021 में जुड़ा था ये। महानिदेशक इसकी क्रिस्टलिना जॉर्जीवा बुल्गारिया से है ये। मुख्य अर्थशास्त्री पियर ओलिवर गॉरिंशस हैं। भारत भी इसका सदस्य राष्ट्र है और ब्रेटन वुड्स ट्विन के नाम से जाना जाता है विश्व बैंक को और आईएमएफ को, इनको कहते हैं Bretton Woods, Bretton Woods twins. भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ आईएमएफ में चीफ इकोनॉमिस्ट रह चुकी हैं 2019 से 2022 तक, ये ध्यान रखिएगा। इनके बाद आई थी Pierre Olivier Gourinchas. World meteorological organisation 1950 में स्थापना, इसका headquarter भी जिनेवा में है। प्रेसिडेंट इसके गरहार्ड एड्रियन जर्मनी से। ज़्यादा कुछ है नहीं इसके बारे में। आ जाते हैं अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी पर, international atomic energy agency, Vienna Austria में इसका headquarter है। टोंगा जो है आइलैंड, ये दो, दो मार्च 2022 को शामिल हुआ था, नवीनतम राष्ट्र जो इसमें शामिल हुआ। महानिदेशक Rafael Mariano Grossi, Rafael Mariano Grossi Argentina से। अब बात कर ले रहे हैं यूनिडो की, यानी कि United Nations Industrial Development Organisation, इसका headquarter भी वियना ऑस्ट्रिया में। गर्ड म्यूलर इसके डायरेक्टर जनरल।
एशियन डेवलपमेंट बैंक इसका headquarter मनीला फिलीपींस में है। उसके बाद अड़सठ इसमें देश है, नवीनतम सदस्य इसमें न्यू है। मसत्सुगु अस्कावा, जापान से इसके अध्यक्ष हैं, भारत इसका सदस्य राष्ट्र है एडीबी का। इस बैंक में सर्वाधिक शेयर जापान और यूएस के हैं, ये ध्यान रखना है। 2020 तक जापान और यूएस के इसमें सर्वाधिक शेयर हैं। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू, इसका headquarter जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके अभी सेक्रेटरी जनरल बनी है Doreen Bogdan Martin. PM Modi ji ने अभी मार्च 2023 में आईटीयू का एक रीजनल ऑफिस इनॉग्रेट किया है दिल्ली में, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन आईएमओ, इसका headquarter लंदन में है, यूके में। ये थोड़ा सा अलग हो गया, तो लंदन यूके में आईएमओ का headquarter ध्यान रखना है। एक सौ पचहत्तर कंट्रीज़ हैं, लेटेस्ट इसमें बोत्सवाना ने ज्वाइन किया था अक्टूबर 2021 में, और भारत भी आईएमओ में शामिल है। RCEP regional comprehensive economic partnership पंद्रह कंट्रीज़ इसमें शामिल हैं। आसियान प्लस पाँच इसको कहते हैं, दस आसियान कंट्रीज़, पाँच कंट्रीज़ और जो है इसमें शामिल हैं। पाँच कंट्रीज़ वो कौन कौन सी हैं? Australia, China, Japan, South Korea, New Zealand. RCEP 2012 में बना था आसियान समिट में। हालाँकि ट्रीटी को फॉर्मली साइन किया गया था 15 नवंबर 2020 को, जो कि वर्चुअल आसियान समिट कोविड के बाद हुई थी वियतनाम में। आईकाओ यानी कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात कर लें, मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका headquarter है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन है। इसके अध्यक्ष हैं मिस्टर सेल्वाटोर, और आगे इनका क्या नाम है, जो भी प्रोनाउंसिएशन हो, सेल्वाटोर करके जरूर ध्यान रख सकते हैं। आगे है international organisation for migration, Bharat इसमें शामिल है। उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापना हुई, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका headquarter है। डायरेक्टर जनरल है एंटोनियो वाइटरिनो। आईपीसीसी इसका headquarter जो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में उन्नीस सौ अट्ठासी में अस्तित्व में आया था। होसिंग ली इसके अध्यक्ष हैं और आईपीसीसी के जो है कई सारी रिपोर्टें वगैरह आती रहती हैं। इंटरपोल अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, इसका headquarter है लियोन में, फ्रांस में, Lyon France. World economic forum उन्नीस सौ इकहत्तर में अस्तित्व में आया था। कोलोन स्विट्जरलैंड में इसका जो है मुख्यालय है। इसके अध्यक्ष हैं कॉल क्लाउस श्वाब, ठीक है। संस्थापक और कार्यकारी चेयरपर्सन जो है क्लाउस श्वाब हैं। अध्यक्ष इसके हैं बॉर्ज ब्रेंड, ये ध्यान रखना है, इनकी नई नई नियुक्ति हुई है। प्रेसिडेंट डब्ल्यू डब्ल्यू ई एफ के हैं बॉर्ज ब्रेंड और फाउंडर और एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन क्लाउस श्वाब हैं, ये ध्यान रखना है। जो रिपोर्ट पब्लिश की जाती है डब्ल्यू एफ के द्वारा वो ग्लोबल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिपोर्ट है, travel and tourism competitiveness report है, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट है और ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट है। ये सारी रिपोर्टें जारी की जाती हैं डब्ल्यू ई एफ के द्वारा। तो ये बहुत ज़रूरी है, इनमें से कौन सी रिपोर्ट पब्लिश नहीं करता है डब्ल्यू ई एफ, इस तरीके से हमारे एग्जाम में पूछा जा सकता है।
इसके बाद इंटरपोल के नए अध्यक्ष अहमद नासिर अल रईसी जब आए थे तो इनके बारे में पूछा गया था हमारे एग्जाम में, आर ओ मेंस में, तो ये ध्यान रखिएगा। Interpol world's largest police organisation है। इसके बाद Asia Pacific broadcasting union ABU के बारे में बात कर ले तो चार महाद्वीपों के सत्तर से अधिक देशों के 260 से अधिक द्वीप राष्ट्र द्वीप इसके सदस्य हैं। कुआलालंपुर मलेशिया में इसका सचिवालय है। भारत के ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन इसमें शामिल हैं एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन में। International court of justice Hague Netherland में है। अध्यक्ष इसके जॉन ई डोनोग्यू हैं और Kirill Georgian, Kirill Gevorgian basically Russian Federation के इसके वाइस प्रेसिडेंट है। किरिल गिवोर्गियन के बारे में अभी पूछा गया था हमारे एग्जाम में, बारह फेब को जो यूपीपीएससी का पेपर हुआ था, तो वाइस प्रेसिडेंट कौन है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पूछा गया था, किरिल गिवोर्गियन है, ये ध्यान रखिएगा। एससीओ की इस साल की जो अध्यक्षता वो भारत के पास है। 2023 में इसकी स्थापना वैसे चाइना में हुई थी, बीजिंग चाइना में इसका headquarter है। महासचिव इसके झांग मिंग है चाइना से, और आठ इसमें सदस्य हैं। भारत और पाकिस्तान इसके सदस्य फुल टाइम बन चुके हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। एससीओ ने भारत के जिस नगर को इस साल के लिए सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया था एससीओ की, वो वाराणसी है, कल्चरल कैपिटल। एनएएम गुट निरपेक्ष आंदोलन, ये बेलग्रेड सर्बिया में इसकी शुरुआत हुई थी। मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में। 120 सदस्य राष्ट्र हैं। इसका पहला सम्मेलन बेलग्रेड में हुआ था सर्बिया में। और अफ्रीका के 23 देश, एशिया से उनतालीस, लैटिन अमेरिका कैरेबिया से 26 देश, यूरोप के दो देश इसमें बेलारूस अजरबैजान शामिल हैं। और कई सारे देश और अंतर्राष्ट्रीय संगठन एनएएम के पर्यवेक्षक यानी ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं। भारत और पाकिस्तान ने 9 जून 2017 को एससीओ को ज्वाइन किया था, ये ध्यान रखिएगा इसमें, और बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं ज़रूरी है। आ जाते हैं ईयू यूरोपियन यूनियन पर। 27 सदस्य राष्ट्रों का एक राजनैतिक आर्थिक संघ है जो मुख्य रूप से यूरोप में स्थित है। ब्रेग्जिट हुआ था, आपको पता है, जनवरी 2020 में यूनाइटेड किंगडम जो है ईयू छोड़ने वाला एकमात्र सदस्य राष्ट्र बना था, तो ब्रेग्जिट हुआ था, ये आपको याद होगा। ब्रेग्जिट बहुत पूछा भी गया था हमारे एग्जाम्स में 2020 में जो हुए थे। ऑस्ट्रेलियन समूह स्थापना उन्नीस सौ पिचासी, मेंबर कंट्रीज इसमें 43, भारत इसमें शामिल है। ऑस्ट्रेलिया ग्रुप में भारत शामिल है। एक इनफॉर्मल एसोसिएशन है मेंबर स्टेट्स की जो आपस में नेशनल एक्सपोर्ट कंट्रोल लॉस को मिनिमाइज करते हैं, ठीक है, मिनिमाइज नहीं करते हैं एक्चुअली उसको जो है इंटीग्रेट करते हैं, समन्वय करते हैं आपस में, जिससे बायोलॉजिकल वीपन्स को और केमिकल वीपन्स को रोका जा सके। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था एम टी सी आर पर उन्नीस सौ सत्तासी में स्थापित हुआ। भारत 2016 में इसमें शामिल हुआ था, 35 इसमें देश शामिल हैं। इसको किस ग्रुपिंग ने चालू किया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। इसको जी सेवन कंट्रीज ने चालू किया था, ठीक है।
एमटीसीआर जो है देखता है कि कौन कौन से कंट्रीज़ एक दूसरे को मिसाइल्स और वीपन्स जो है, जो ट्रांसफ़र कर रहे हैं एक दूसरे को, इस पर चेक रखता है। अब बात कर ले रहे हैं एएसएम की। इसका headquarter बैंकॉक थाईलैंड में, तेईस सदस्य देश इसमें एएसएम में है, भारत इसका सदस्य देश है एएसएम का। परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह एनएसजी अड़तालीस देश इसमें भारत शामिल नहीं है, भारत एनएसजी का पार्ट नहीं है। और H E Gustavo Eduardo Engschel इसमें जो है चेयरपर्सन बने थे, ये ध्यान रख सकते हैं। भारत एनएसजी का पार्ट नहीं है, हालांकि एमटीसीआर का पार्ट है, ठीक, ये ध्यान रखना है। एनएसजी का पार्ट नहीं है, एमटीसीआर का पार्ट है। 2016 में इंडिया ने एमटीसीआर को ज्वाइन किया था। इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन तेईस सदस्यों का समूह है, भारत इसमें शामिल है, मॉरिशस में इसका headquarter है। एम्बेसडर सलमान अल फरीसी इसके महासचिव हैं। फ्रांस 2020 में आयोरा में शामिल हुआ था। जी सेवन उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापित हुआ था। इसके सदस्य हैं United States, Germany, Japan, United Kingdom, Canada, Italy, France. पहले रशिया भी इसमें शामिल था, इसको जी एट कहा जाता था, लेकिन 2014 से रशिया इसका भाग नहीं है तो इसको जी सेवन कहते हैं। इसकी समिट कहाँ पर होनी है इस साल? हिरोशिमा में होगी, जापान में। और जब फोमी किशिदा जो पीएम हैं जापान के, वो यहाँ पर भारत यात्रा पर आए थे, तो पीएम मोदी जी को उन्होंने जी सेवन में समिट में इनवाइट भी किया है। एशिया सहयोग वार्ता, एशियन कॉपरेशन डायलॉग, इसका सेक्रेटरीट कुवैत सिटी में है। पोंगशाई दन विथाना करेंटली जो है एसीडी हैं, इसमें तेईस कंट्री शामिल हैं और इंडिया भी इसमें शामिल है एशियन कॉपरेशन डायलॉग में। जी ट्वेंटी के बारे में हमने पहले ही बता दिया था आपको वीडियो की शुरुआत में, जो ज़रूरी बातें हैं। जी ट्वेंटी का कोई भी फिक्स headquarter होता ही नहीं है। यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन, इसकी स्थापना एक जनवरी 2015 को हुई थी हाल में। प्रशासनिक केंद्र इसका मास्को रशिया में है। पांच देश इसमें शामिल हैं, भारत शामिल नहीं है। इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक जद्दा में है, सऊदी अरब में। सत्तावन कंट्रीज़ हैं, ज़्यादातर वेस्ट एशियन कंट्रीज़ है, उसमें भारत शामिल नहीं है। South Asia sub region economic cooperation Manila Philippines में है, इसमें सात कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव और श्रीलंका, म्यांमार, ये सब शामिल है। पाकिस्तान इसमें नहीं शामिल है और थाईलैंड भी इसमें नहीं शामिल है। बाल्टिक कंट्रीज़ कौन कौन से होते हैं? Estonia, Latvia, Lithuania Baltic countries हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। कई बार पूछते हैं, लेते हैं इनमें से कौन सी बाल्टिक कंट्रीज़ हैं। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन सितंबर 1961 में पेरिस फ्रांस में ये हुआ था, मतलब पेरिस फ्रांस में इसका मुख्यालय है। माथियास कॉर्मैन इसके महासचिव हैं। अड़तीस सदस्य हैं इसमें। कोस्टारिका लेटेस्ट शामिल हुआ था 25 मई 2021 को, अड़तीसवां देश। भारत OECD का भी सदस्य नहीं है। Organisation for economic cooperation and development OECD का सदस्य भारत नहीं है। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्नीस सौ इकसठ में स्थापना, एग्नेस कालमार्ड इसके महासचिव और इसका headquarter लंदन में।
इसके बाद ए आई ए आई आई बी यानी कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इसका headquarter बीजिंग में है। अध्यक्ष इसके जिन लिकिन हैं। 105 सदस्य राष्ट्र हैं इसमें। अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी आयरना, ये इसका headquarter अबू धाबी में ही है, यूएई में। महानिदेशक इसके फ्रांसिस्को ला कैमरा और उपनिदेशक गौरी सिंह हैं। इसके बाद अफ्रीकी विकास bank, African development bank, Abidjan Ivory Coast में इसका headquarter है। अध्यक्ष हैं इसमें डॉक्टर एकिनविमी ए अदिसीना। सदस्य राष्ट्र इसमें इक्यासी हैं। तो चौवन इसमें अफ्रीकी देश हो गए कुल मिलाकर के, और सत्ताईस यहाँ पे नॉन रीजनल मेंबर कंट्रीज हो गए। मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन, इसका headquarter है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इसके प्रेसिडेंट हैं यूलरिका फ्रांकी स्वीडन से। और आईएसओ आपने पढ़ा होगा, कई सारी प्रोडक्ट्स में आईएसओ ये स्टैंडर्ड ऐसे ऐसे करके कुछ नंबर्स होते हैं, तो आईएसओ वही ये आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन है जिसके ये सर्टिफिकेट होते हैं। Organisation for prohibition of chemical weapons, इसका headquarter हेग में है, मेंबर कंट्रीज एक सौ तिरानवे है इंक्लूडिंग इंडिया। इंडिया इसमें शामिल है। His excellency mister Fernando Arias इसके डायरेक्टर जनरल हैं। वैश्विक खाद्य कार्यक्रम world food programme Rome Italy में खुला था। कार्यकारी निदेशक डेविड बीसले 120 से अधिक देशों में काम कर रहा है। इसका headquarter रोम में है, इटली में। World world wild life fund W W F, इसका headquarter ग्लैंड में है, स्विट्जरलैंड में, ग्लैंड नाम की जगह पर। प्रेसिडेंट और सीईओ कार्टर रॉबर्ट्स हैं। ये लार्जेस्ट कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है। इनका जो कह सकते हैं मैस्कॉट है या फिर जो इनका ट्रेडमार्क है वो क्या है, वो एक ब्लैक पैंडा है, ठीक है, ब्लैक पैंडा। इसके बाद आ जाते हैं रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति, इसके अध्यक्ष हैं मिर्जिना स्पॉल स्पॉलजरैक ईगर, ठीक है। डायरेक्टर जनरल रॉबर्ट मार्डिनी और फाउंडर हेनरी डुनेंट। जिनेवा में इसका headquarter है। इसका स्थापना बहुत पहले हुई थी अठारह में। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसका headquarter दुबई में है, यूएई में। 1909 में स्थापना हुई थी। क्रिकेट को प्रमोट करने वाला है ये, और इसमें 106 मेंबर्स हैं, कुछ एसोसिएट देश हैं और कुछ जो है रेगुलर क्रिकेट प्लेइंग नेशन है। चेयरपर्सन है Greg Barclay. First independent female director इसकी इंदिरा नूई थी। इसके बाद आईयूसीएन, इसका headquarter भी ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। यूएई के रजान अल मुबारक इसके president. International fund for agricultural development IFAD, इसका headquarter भी रोम इटली में है। प्रेसिडेंट अल्वेरो लैरियो। उसके बाद इकोमॉस यानी कि स्मारक और स्थल पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद, international council on monuments and sites, इसका headquarter बस ज़रूरी है, पेरिस फ्रांस में है। फाइव आइज, फाइव आइज में कौन कौन शामिल है? US, UK, Australia, Canada, New Zealand, ये फाइव आइज हैं, ये ध्यान रखना है। क्वाड कंट्रीज़ के बारे में हमने आपको बता ही दिया था। बाद में I N S T C है, India, Iran, Afghanistan, Azerbaijan, Russia, Central Asia, Europe, ये भी एक ग्रुपिंग है।
असबगत एग्रीमेंट एक मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट एग्रीमेंट है, जो government of Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Iran, India, Pakistan, Oman के बीच हुआ था, जिससे इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट को प्रमोट किया जा सके पर्शियन गल्फ से सेंट्रल एशिया के बीच ट्रांसपोर्टेशन हो सके गुड्स का। इसके अलावा कुछ स्टैटिक जानकारी आपको दे दे रहे हैं, जैसे यूएनएससी के परमानेंट मेंबर्स कौन कौन से हैं, चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। आउकस ये जो ग्रुपिंग है, ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम, यूएस के बीच एक त्रिपक्षीय सुरक्षा समझौता है और सितंबर 2021 में इसको फाइनलाइज किया गया था, ये ध्यान रखिएगा। अब कुछ भारतीय अनुसंधान संस्थान उनके मुख्यालय देख लेते हैं। भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार हरियाणा में, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में। तो आपको ध्यान रखना है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान तो करनाल में है, लेकिन national dairy development board NDDB इसका headquarter आनंद में है, गुजरात में, आनंद गुजरात में, ये ध्यान रखना है। रमन अनुसंधान संस्थान ये आपका बेंगलुरु में, रिसर्च इंस्टीट्यूट राष्ट्रीय वैमानिकी प्रयोगशाला नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी बेंगलुरु में, वल्लभ भाई चेस्ट इंस्टीट्यूट ये न्यू दिल्ली में, national institute of urban affairs ये न्यू दिल्ली में, नेशनल अर्बन ऑब्जर्वेटरी भी न्यू दिल्ली में है। भारतीय मौसम विज्ञान वेधशाला ये आपकी नई दिल्ली में, वही हमने आपको बताया। मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेटरी ये भी न्यू दिल्ली में, national institute of malaria research ये भी न्यू दिल्ली में, इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये न्यू दिल्ली में, central soil salinity research institute ये भी करनाल हरियाणा में, the centre for cultural resource and training institute CCRT ये न्यू दिल्ली में, नारियल अनुसंधान संस्थान कासरगोड केरल में, कपास अनुसंधान संस्थान नागपुर में, ईंधन अनुसंधान संस्थान धनबाद में, वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में, पेट्रोलियम संस्थान इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम ये भी देहरादून में। देन इसके बाद Haffkine institute for training and research and testing ये मुंबई में, कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट मुंबई में, औद्योगिक विष अनुसंधान संस्थान टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च लखनऊ में, central drug research institute Lucknow में, institute of occupational health Ahmedabad में, central potato research institute Shimla में, sugar cane breeding institute Coimbatore में, institute of sugar cane research Lucknow में, शर्करा अनुसंधान संस्थान कानपुर में, national institute of ocean technology Chennai में, इलेक्ट्रोकेमिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कराईकुड़ी तमिलनाडु में, central institute of Indian languages Mysore में, इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी पुणे में, और national Indian institute of natural resins and gums formerly known as Indian lac research institute ये रांची झारखंड में, PGI medical foundation medical education research Chandigarh में, राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान संस्थान मानेसर गुड़गांव में, central institute of road transport Pune में, institute of tropical meteorology Pune में, film and television institute of India Pune में, डायमंड इंस्टीट्यूट सूरत में, पशु अनुसंधान संस्थान central research central institute of research on cattle Meerut में मेरठ में बेसिकली पेट्रोलियम एनर्जी पर इंस्टीट्यूट विशाखापट्टनम में, इंजीनियरिंग संस्थान आपका भोपाल में, वो इंस्टीट्यूट ऑफ फॉरेस्ट मैनेजमेंट ये भोपाल में, मसाला अनुसंधान संस्थान कोझीकोड में, कालीकट केरल में, केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर राजस्थान में, फ्रेश वाटर एग्रीकल्चर के लिए सेंट्रल इंस्टीट्यूट भुवनेश्वर में, पशु कल्याण संस्थान फरीदाबाद में, विद्युत प्रशिक्षण संस्थान आपका गांधीनगर में। एक्चुअली यहाँ पे देखिएगा राष्ट्रीय विद्युत प्रशिक्षण संस्थान फरीदाबाद में, गांधीनगर में प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान है। खाद्य सुरक्षा संस्थान आपका गुड़गांव में है, गुरुग्राम में, जहाँ पर आईएसए का headquarter है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का भी। उसके बाद national institute of agricultural marketing Jaipur में, Netaji Subhash national institute of sports Patiala में। इसके बाद केंद्रीय समुद्री मात्स्यिकी और इंजीनियरिंग प्रशिक्षण संस्थान ये आपका कोची में, और central electronics engineering research institute Pilani Jhunjhunu Rajasthan में। Central salt marine chemical research institute Bhavnagar में, जल विज्ञान संस्थान बेलगाम कर्नाटक में, अन्य मतलब दूसरा बेलगाम कर्नाटक में, एक आपका रुड़की में है। फिर central research institute for dry land agriculture ये हैदराबाद में, Indian institute of hygiene and public health Kolkata में, central mine planning and design institute limited Ranchi में, central food technological research institute Mysore में, केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई में, खारा जल जल कृषि संस्थान ब्रैकिश वाटर एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट ये आपका है चेन्नई में। उसके बाद केंद्रीय कुष्ठ प्रशिक्षण अनुसंधान संस्थान चिंगलपेट तमिलनाडु में, Indian veterinary research institute Izzat Nagar Bareilly Uttar Pradesh में। इसके बाद central institute of medicinal and aromatic plants Lucknow, Rajiv Gandhi राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा प्रबंधन संस्थान नागपुर, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान जिसको नीरी भी बोलते हैं ये भी नागपुर में। इसके बाद भार, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स जो कि जल्द ही जून तक एक फाइव जी इंस्टीट्यूशन बनने जा रहा है इंडिया का पहला। National institute of mental health and neuro sciences Bengaluru में, national institute of chemical biology Kolkata में, central research institute for jute and allied fibres ये आपका कोलकाता में, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण न्यू दिल्ली में, central glass and ceramic research institute का मुख्यालय कोलकाता में है, इसका अन्य मुख्यालय आपका खुर्जा उत्तर प्रदेश में भी है और अहमदाबाद गुजरात में भी है। मतलब कोलकाता में भी headquarter है, अदर headquarter आपका खुर्जा में है और अहमदाबाद में भी है। राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान Kolkata, Satyajit Ray film television institute Kolkata, geophysics research institute Hyderabad, National Institute of Nutrition Hyderabad, National Academy of Construction Hyderabad Telangana, National Institute of Development of Panchayati Raj Hyderabad Telangana, ये बहुत ज़रूरी है, इस बार आ सकता है। Defence Institute of High Altitude Research Gulmarg Kashmir. केंद्रीय वैज्ञानिक उपकरण संगठन ये चंडीगढ़ में। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान ये आपका पणजी गोवा में। राष्ट्रीय प्रतिभूति बाजार संस्थान ये आपका मुंबई में। आणविक और सेलुलर जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद में। Central building research institute Roorkee में। राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कटक में ओडिशा में। दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर नगर उत्तर प्रदेश में। सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका चेन्नई में।